नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं रेसलिंग फेडरेशन की। और रेसलिंग फेडरेशन का ऐसा लग रहा है कि पिछले एक डेढ़ साल से उसका पीछा नहीं छूट रहा है। कभी साक्षी मलिक बैठी तो विनेश बैठी कि कभी वो बजरंग पुनिया, और इन सब ने बृजभूषण शरण सिंह जी के ऊपर बहुत सारे आरोप लगाए और इतने आरोप लगाए कि बृजभूषण शरण सिंह को अत्याचारी बता दिया। हालांकि रिकॉर्ड कुछ और कहते हैं। और बृजभूषण शरण सिंह का अपना जो पहलू है वो ये था कि नहीं साहब, हमने जिस दिन से रूल बनाए उसी दिन से ये हमको अत्याचारी बताने लगे, क्योंकि इनको वो रूल्स पसंद नहीं आ रहे थे। खैर, उस पर एफआईआर हुई, उस पर इन्वेस्टिगेशन में कुछ निकला नहीं, रेसलिंग फेडरेशन में कोई स्टेटमेंट देने को तैयार नहीं, और उसमें जो सीसीटीवी कैमरे हैं उनमें कुछ मिलता नहीं। कुल मिलाकर रेसलिंग फेडरेशन के ऊपर जो केस हुआ, बृजभूषण शरण सिंह जी के खिलाफ जो केस हुआ, उसमें कुछ भी नहीं मिला। और कुल मिलाकर परिणाम ये निकला कि न्यायिक व्यवस्था होगी कैसे। हालांकि हम दोनों बातों में से दोनों पर सहमत हैं। एक तो ये है कि वाकई में कुछ ना हुआ, दूसरा ये है कि पुलिस इन्वेस्टिगेशन उस तरह से ना हो पाई हो जैसे होनी चाहिए, तीसरा ये भी है कि जो एविडेंसेस हैं वो मिटा दिए गए हों। कुछ भी हो सकता है। लेकिन अब इतने दिनों बाद, अगर लंबे समय के बाद मुकदमा किया जा रहा है तो एविडेंस कलेक्ट करना भी उसकी जिम्मेदारी बनती है जिस जो जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है, लेकिन नहीं पा पा रही। तो ऐसी परिस्थिति में जिसने मुकदमा किया है वो एविडेंसेस कलेक्ट करके दे, कुछ एटलीस्ट कुछ स्टेटमेंट तो आए। लेकिन रेसलिंग फेडरेशन के अंदर कोई भी स्टेटमेंट देने को तैयार नहीं। यहाँ तक कि उषा पीटी उषा पीटी उषा की कमेटी बनाई गई थी, उसमें भी कुछ नहीं निकला। तब पीटी उषा को गालियां देनी शुरू कर दी गई। खैर, वो प्रकरण चल ही रहा था, तब तक रेसलिंग फेडरेशन के अध्यक्ष का इस्तीफा दिलवा दिया सरकार ने। चलिए भाई, अच्छी बात है। अब रेसलिंग फेडरेशन के अध्यक्ष का इस्तीफा, मतलब बृजभूषण शरण सिंह जी का इस्तीफा, लेकिन उसके बाद फिर प्रकरण चला और ये चला कि साहब अब नया चुनाव होगा। बात सही सी बात है, अगर आपने रेसलिंग फेडरेशन भंग कर दी है तो फिर से चुनाव होगा। रेसलिंग फेडरेशन में फिर से चुनाव हुआ तो संजय सिंह खड़े हो गए। और संजय सिंह, ऐसा कहा गया कि बृजभूषण शरण सिंह के बड़े खास आदमी थे, और इतने खास, साक्षी मलिक ने तो इल्ज़ाम ये लगाया है कि बृजभूषण शरण सिंह जी का जो बेटा है वो भी इतना खास नहीं होगा जितना कि संजय सिंह खास हैं। अब तो और ज़्यादा गंभीर बात हो गई। और इसी दौरान साक्षी मलिक मैदान छोड़कर भाग गई और उसने कहा कि भाई मैं इस्तीफ़ा देती हूँ। हालांकि वो तीस बत्तीस चौंतीस साल के सब हो चुके हैं, वो इस्तीफ़ा ना दें तो भगाए जाएंगे, लेकिन साहब उन्होंने चलो एक प्रोपेगेंडा करते हुए इस्तीफ़ा दे दिया।
इस्तीफे से केंद्र मतलब सरकार को कोई फ़र्क पड़ता नहीं है। रेसलिंग फेडरेशन में चूँकि ये लोग फिट नहीं बैठते थे, ये भी कह दिया गया भाई बुढ़े बड्डे थे और इनकी बड़ी सारी उम्र हो गई थी, अब इनका कोई यहाँ पर अस्तित्व नहीं रहा। ये संजय सिंह का शायद कहीं से उनकी उनके खेमे से बयान आ गया। अब सवाल ये पैदा होता था कि इन लोगों को कैसे चैन पड़े, क्योंकि इनका कहना था कि भाई रेसलिंग फेडरेशन से हमने इस्तीफा इसलिए दे दिया है क्योंकि क्योंकि बृजभूषण शरण सिंह जी का ही अपना एक बड़ा खास शिष्य जो उनका चेला है वो बन गया है, तो बात वहीं की वहीं आ गई जहां से शुरू हुई थी। वो उनका कैंडिडेट एक लेडीज़ थी, लेडीज़ को सात वोट केवल मिले। अब लेडीज़ को सात वोट मिले तो इसमें भाई वोटर्स की गलती, वोटर्स की गलती है, गलती इसमें रेसलिंग फेडरेशन की तो है नहीं, रेसलिंग रेसलिंग फेडरेशन कुछ नहीं कर सकता। लेकिन साहब एक नया प्रोपोगंडा, बजरंग पुनिया ने ये कहा कि हम प्रधानमंत्री जी को अपना मेडल वापस करेंगे जो वो कभी जीत कर लाए थे। देश का मेडल था, लेकिन उनके पिताजी का मेडल नहीं था, देश का मेडल था, देश का वापस आना था, देश का था, लोग लगातार कह रहे थे इनसे वापस लेना चाहिए। खैर, लेकिन भाई जीत कर तो कोई ना कोई व्यक्ति लाता है, उसको ही पहनाया जाता है, तो उसने अपने पास रखा हुआ था। उसने कहा मैं वापस करूंगा, लेकिन यहाँ वापस लेगा कौन? तो उसने एक प्रोपेगेंडा ये किया कि प्राइम मिनिस्टर हाउस के सामने चला गया, प्राइम मिनिस्टर हाउस के सामने वो अपना मेडल रखाया। हालांकि मेडल को वापस लेने की कोई परंपरा नहीं है और कोई प्रक्रिया भी नहीं है। पहले वो कह रहे थे कि हम गंगा जी में बहा देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, वो मेडल ना हो गया, वो मतलब क्या आपको बताऊं, लेकिन ये लोग रखाए। अब इतनी बात पर कोई समस्या नहीं है, यहाँ तक कोई समस्या नहीं है क्योंकि वो बाकायदा चुनाव हुआ था। संजय सिंह ने एक गलती कर दी, और संजय सिंह ने जो गलती की वो ये थी कि उन्होंने कहा कि हम तत्काल कुछ समय के बाद ही तत्काल हम चुनाव कर वो तत्काल हम जूनियर्स का गेम करवाने जा रहे हैं, नेशनल करवाने जा रहे हैं, और वो भी गोंडा में होगा। अब एक तो समय पूरा नहीं, दूसरा गोंडा में होगा। गोंडा का मतलब समझते हैं? गोंडा का मतलब है बृजभूषण शरण सिंह जी का इलाका। संजय सिंह जी ये कर रहे थे, कर रहे हैं, तो गोंडा में अनाउंस हो गया कि गोंडा में होगा, तो इसका मतलब बिल्कुल साफ है कि मैसेज दे दिया गया कि बृजभूषण शरण सिंह सत्ता में हैं और बृजभूषण शरण सिंह का ही मैं चेला हूं, और ये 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 गोंडा में अनाउंसमेंट हो गए। इसके बाद साक्षी मलिक ने एक ट्वीट कर दिया। उस ट्वीट में उसने कहा कि जूनियर्स कह रहे हैं दीदी, दीदी को बोल रहे हैं, जूनियर्स कह रहे हैं दीदी ये क्या हो गया, ये क्या कर रहे हो, तो ऐसा कुछ बताया गया। चलिए भाई यहाँ पर भी ठीक है, लेकिन बृजभूषण शरण सिंह का चेला होना ये कोई गुनाह तो नहीं है। संजय सिंह का चुनाव लड़ना ये भी गुनाह नहीं है। संजय सिंह का चुनाव जीतना भी गुनाह नहीं है। संजय सिंह का चुनाव जीतना और गोंडा में गोंडा में वो करवाना, ये इस तक कोई समस्या नहीं। सवाल ये पैदा हुआ था कि दिसंबर में ही करवाए जाएंगे, जबकि रेसलिंग फेडरेशन के जो रूल्स हैं वो रूल्स ये कह रहे हैं कि भाई फेडरेशन मिलकर तय करेगी और फेडरेशन का जो सेक्रेटरी होगा ये सब प्रक्रिया पूरी करेगा। आप अध्यक्ष बने हैं, सेक्रेटरी तो नहीं है, लेकिन उसमें प्रक्रिया पूरी करे बगैर, प्रक्रिया क्या थी कि एक पहले आप मीटिंग बुलाएंगे, उसमें कम से कम सात दिन का समय लगेगा। तो आज अगर आप कहते हैं तो आज आप मीटिंग बुलाइए तो सात दिन का समय लगेगा। सात दिन में मीटिंग बैठेगी, सात दिन के बाद मीटिंग बैठेगी और जो बैठक होगी उसमें तय होगा कि वो कब गेम करवाने हैं, और गेम करवाने के लिए जो नोटिफिकेशन होगा वो कम से कम गेम की फिक्स डेट से पंद्रह दिन का समय देगा। यानी कि अगर मिनिमम समय भी लिया जाए तो पंद्रह और सात बाईस दिन, तो कम से कम तेईसवां दिन आपको देना पड़ेगा। फिफ्टीन क्लियर डे उसमें लिखा है कि पंद्रह क्लियर डे आपको देना पड़ेगा और सात क्लियर डे देने पड़ेंगे। यानी कि अब तेईसवें दिन ही हो सकता है, आज अगर निर्णय, आज अगर काम शुरू होता है तो तेईसवें दिन हो सकता है। दिसंबर तो जा ही रही है, इक्कीस बाईस की हो गई, चौबीस की हो गई और दिसंबर सामने खड़ी हुई है। तो दिसंबर में चुनाव, दिसंबर में गेम्स हो जाएं ऐसा तो संभव नहीं है। रेसलिंग फेडरेशन के नियमों के अनुसार नहीं है, रेसलिंग फेडरेशन के नियमों के को परे रखते हुए करा गया। गोंडा में हुआ। अब ये सब इसका मतलब ये निकाला जाना चाहिए कि कि खिलाड़ियों का अपमान करने के लिए हुआ। भाई देखिए, आपकी हार जीत हो सकती है, कोई आप चुनाव लड़ सकते हैं, आप अध्यक्ष बन सकते हैं, लेकिन आप खिलाड़ियों को प्रताड़ित नहीं कर सकते। ये भारत सरकार, आज की मोदी जी की सरकार का अपना अपना नियम है। और यहाँ तक नहीं कर सकते, क्यों? क्योंकि कस्टोडियन मोदी जी हैं, खिलाड़ियों का अपमान नहीं। उनके सामने जब मतलब जब मंत्रालय में बात पहुंची, खेल मंत्रालय में बात पहुंची होगी, तो खेल मंत्रालय ने, मुझे लगता है कि ये मेरे संज्ञान में तो कभी आता नहीं है कि अभी चुनाव हुआ हो, अध्यक्ष का अभी इलेक्शन होकर उसकी शपथ शुपथ हो गई हो और उसके तुरंत बाद उसको भंग कर दिया गया हो। खेल मंत्रालय ने संजय सिंह का जो ये चुनाव हुआ, इस चुनाव को तुरंत तत्काल प्रभाव से भंग कर दिया और ये कहा कि अभी कोई फर्दर ऑर्डर नहीं होगा जब तक कि हम क्लियर न कर दें। अब फर्दर ऑर्डर का मतलब वो वो बैन लगा दिया इलेक्शन, वो वो जो जो गेम था, और गेम बैन लगाकर फर्दर ऑर्डर जब तक ना हो जाए तब तक। अब इसका मतलब ये हो गया कि खेल मंत्रालय भी देख रहा होगा लीगल एनोमलीज क्या हैं, लीगल प्रक्रिया क्या है, लीगल प्रक्रिया में क्या-क्या बाधाएं हैं, इन लोगों के चुनाव में क्या-क्या बाधाएं हैं, इन लोगों के सारे सिस्टम में क्या-क्या बाधाएं हैं, ये सब कुछ विचार करना होगा। इसलिए खेल मंत्रालय ने फिलहाल भंग कर दिया। अब इसकी लीगल एनोमलीज क्या होगी? अब सवाल ये पैदा होता है कि बृजभूषण शरण सिंह तो बीजेपी से ही एमपी थे, बीजेपी में ही हैं भी, संजय सिंह उनके अगर शिष्य हैं तो बीजेपी में ही होंगे। अब खेल मंत्रालय बीजेपी की सरकार है, तो क्या रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया अब कोर्ट में जाएगी और ये कहेगी कि साहब हमने ये किया है, हमने हम अभी भी चुनाव लड़कर आए हैं, आपने हमारी गलती हुई है तो उसको स्टे कर दीजिए, हमारी गलती के स्टे के अगेंस्ट में आप ऑर्डर कर दीजिए। लेकिन रेसलिंग फेडरेशन क्या भंग करने का अधिकार है? अगर वो आपस में, अगर वो बीजेपी का सम्मान करेंगे तो रेसलिंग फेडरेशन के खिलाफ चले जाएंगे, लेकिन बात यहाँ पर रेसलिंग फेडरेशन के खेल मंत्रालय के आदेश के खिलाफ चले जाएंगे। लेकिन यहाँ पर बात वो है नहीं। यहाँ पर बात ये है कि आपने जो गलत किया, आपने जो खुन्नस में किया, आप जो खिलाड़ियों के, भाई जो साक्षी मलिक, विघ्नेश और वो चली गई, वो छड़ हट जाने दीजिए कि वो चली गई, फोगाट, लेकिन इनके जाने के बाद जो बाकी के खिलाड़ी हैं उनको क्या मैसेज देना? उनको तो खेल के लिए आपको प्रेरित करना चाहिए कि भाई खेलो, आओ आप सामने आओ। लेकिन अगर उनको मैसेज देने का प्रयास चल रहा था कि गोंडा में गेम करवा कर और जो चाहें वो हम कर सकते हैं क्योंकि रेसलिंग फेडरेशन में हम ही जीत कर आएंगे, या तो बृजभूषण जी खुद बैठेंगे या अपने किसी शिष्य को बिठाएंगे, वहाँ तक बिठाने में कोई समस्या नहीं, लेकिन निर्णय कोई ऐसा नहीं होना चाहिए जो भावी खिलाड़ियों का या जो रेसलिंग फेडरेशन के रूल्स हैं, रेसलिंग फेडरेशन के जो नियम हैं, उन नियमों को ताक में रखते हुए करवाया जाए, बच्चों को प्रताड़ित करने के उद्देश्य से करवाया जाए, किसी को मैसेज देने के उद्देश्य से करवाया जाए। भाई उन लोगों ने इस्तीफा दे दिया तो बहुत बड़ा मैसेज तो खुद में हो गया। बजरंग पुनिया अपना मेडल लौटा कर आया तो अब जो मतलब निकाल रहे हैं लोग कि बजरंग पुनिया के मेडल लौटाने का दबाव आ गया था सरकार पर, इसलिए भंग कर देगा। मैं आपको इस बात को स्पष्ट करना चाहता हूं कि उनके मेडल लौटाने, उनके इस्तीफा देने, उनके ऊधम मचाने, उनकी भाषणबाजी से कोई फर्क नहीं पड़ता ही। ये अवार्ड वापसी गैंग जाने कब से काम कर रहा है। अगर मोदी जी को दबाव में आना था तो ये अवार्ड वापसी गैंग के दबाव में आ जाते, लेकिन कोई दबाव में नहीं आए, कोई प्रभाव नहीं है। हाँ, ये ज़रूर है कि रेसलिंग फेडरेशन के अंदर अगर गलत होगा, भारत के भावी खिलाड़ियों के साथ अगर कुछ गलत होगा, नियमों को ताक में रखकर कुछ किया जाएगा या फिर कुछ और ऐसा गलत किया जाएगा, तो फिर खेल मंत्रालय पीछे नहीं हटेगा, मोदी जी की सरकार उसमें एक्शन लेने से पीछे नहीं हटेगी और सरकार कुछ गलत होने नहीं देगी। इस उद्देश्य के साथ ही मुझे लगता है कि रेसलिंग फेडरेशन को भंग करते हुए, उनके आदेश को स्टे करते हुए फर्दर ऑर्डर्स के लिए सब कुछ सस्पेंड कर दिया गया है। मैं अगर सही से पूरी न्यूज़ तो हम सब जानते हैं मीडिया के माध्यम से ही आई, वो ऑर्डर तो अपने को दिखा नहीं, लेकिन हाँ वो सस्पेंड की गई होगी, आदेश को रिव्यू किया जाएगा कि भाई जो गोंडा में गोंडा में जो गेम करवाने का है वो आदेश रिव्यू किया जाता है, और अगर भंग कर दी गई वाकई में भंग करने का मतलब तो ये होता है कि फ्रेश चुनाव होगा, लेकिन मुझे लगता है कि ये निलंबित किया गया होगा कि भाई अभी तक निलंबित कर दिया जाता है और फिर फर्दर हम इस पर एक बार इन्वेस्टिगेशन कर लें, इस पे इस पर कानूनी प्रक्रिया को समझ लें, कानून को समझ लें, आगे का रास्ता समझ लें, क्या करना है, क्या होना चाहिए वो समझ लें, इनका इविल इंटेंशन गुड इंटेंशन समझ लें, खेल खेल पर होने वाला प्रभाव समझ लें, खेल की भावना समझ लें, रेसलिंग फेडरेशन की भावना समझ लें, उसके बाद कोई निर्णय लेंगे तो फिर न जाहिर सी बात है कि इसको निलंबित कर दिया गया होगा और निलंबन के बाद फर्दर ऑर्डर करेंगे। क्या हुआ, निलंबन हुआ या भंग हुआ, आप लोगों को अगर जानकारी रहती है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताइएगा। मैं, मेरी टीम उस बात को देखकर फिर से करेक्शन की आवश्यकता पड़ती है तो करेक्शन की करेक्शन करेंगे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।